Welcome to Maya creatives. तो आज हम प्लाजो बनाएंगे। तो ये साड़ी का कपड़ा है, इसमें हम लोग प्लाजो बनाएंगे। तो हम पहले मेज़रमेंट जान लेते हैं। तो हमारा लेंथ है थर्टी सिक्स और दो इंच ऊपर की ओर बेल्ट के लिए छोड़ दिए और हम लोग सीधा लकीर अभी ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए नोट्स हमारा नीचे लिखा हुआ है। तो देखिए हमारा जितना हिप होता है तो हिप में divide by four equal to nine plus one inch कर देंगे लूज के लिए, जितना आएगा उतना दस, दस पे हमारा हो गया चौड़ाई। और क्रॉस लेंथ निकालना है तो क्रॉस लेंथ भी वही फोर करके नाइन प्लस टू इलेवन, तो इलेवन में हम लोग नीचे की ओर लंबाई ले लेंगे। और ये देखिए बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे, दो इंच छोड़ देंगे हम लोग आगे गुलाई देने के लिए, तो दे दिए। अब हम लोग को स्केल की सहायता से जितना आपको नीचे घेरा रखना है वहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए, तो कर देंगे। और एक चीज़ है, देखिए हमारा नीचे बॉर्डर है, इसलिए हम लोग बॉर्डर के लिए नीचे छाट नहीं सकते, नहीं तो हमारे यहाँ से हाफ इंच ऊपर गुलाई देना पड़ता है। देखिए मैं दे रही हूँ। अब हम वहाँ पे भी नाप लेंगे कितना हो रहा है, उसी हिसाब से यहाँ भी बराबर होना चाहिए। उसके बाद हम इसे कट करके निकाल देंगे। कट करके मैं निकाल दी, तो इसलिए देखिए अब इसे नाप लूँगी, उसी हिसाब से यहाँ भी उतना होना चाहिए। वैसे क्या होता है बड़ा छोटा नहीं होता। देखिए मैं नाप रही हूँ, उसी तरह आप भी नाप लीजिएगा। और ऊपर की ओर से हल्का सा हाफ इंच छाट देंगे कमर की बेल्ट की ओर। अब हम बचे हुए कपड़े से मैनी बनाएंगे। तो वैसा नहीं है, मैनी कोई छोटा भी लगा सकते हैं, बड़े भी लगा सकते हैं, मैनी का कोई मेज़रमेंट नहीं होता है। तो इसे भी अपने अंदाज से काट लीजिए मैनी। देखिए हमारा मैनी कट के रेडी है। अब हम लोग स्टिच करना चालू करेंगे। तो पहले स्टिच के लिए हम लोगों को मैनी अटैच करना पड़ता है। तो दोनों तरफ लेके देखिए पहले मैनी को एक दूसरे से अटैच कर देते हैं। हमारा मैनी लग के कंप्लीट है। अब हम फिटिंग मार देंगे और फिटिंग मारने के बाद ही बेल्ट के लिए तैयारी करेंगे।
बेल्ट के लिए हम हल्का सा ऊपर की ओर से मोड़ देंगे, उसके बाद ही और दो इंच पे फोल्ड करेंगे। तो इसमें आप चाहें तो जरबन भी डाल सकते हैं, जिसे नाड़ा बोलते हैं, नहीं तो इलास्टिक भी डाल सकते हैं। एक इंच का इलास्टिक आता है, हाफ इंच का इलास्टिक आता है। तो एक इंच का इलास्टिक लगाने से परफेक्ट रहता है। तो एक इंच के हिसाब से हम कपड़े को फोल्ड कर देंगे। उसके बाद हम लोग कुछ जगह थोड़ा सा छोड़ देंगे, जिससे हम इलास्टिक पिन की सहायता से अंदर घुसा सकें। तो इलास्टिक लगाना भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, बट ये वीडियो पूरा आप देखेंगे तो इलास्टिक लगाना भी सीख सकते हैं। तो देखिए हम आगे फ्रंट की ओर थोड़ा सा गैप छोड़ दिए है। तो इलास्टिक हमारा हिप जितना है, हिप के फोर माइनस करके जितना आएगा उतना इंची टेप से इलास्टिक को काट लेंगे। तो हमारा थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स में फोर माइनस करके थर्टी टू, तो थर्टी टू हमारा हिप हुआ। तो इलास्टिक को काट लिए, देखिए और काट के इसे पिन की सहायता से अंदर की ओर डाल देंगे। तो पिन की सहायता से आराम से धीरे धीरे डाल सकते हैं। तो इलास्टिक लगाने के लिए हमेशा याद से माइनस करिएगा, नहीं तो ज़्यादा टाइट भी हो जाएगा, नहीं तो लूज़ हो जाएगा। तो फिर बाद में ठीक करना बहुत डिफ़िकल्ट है, नहीं तो ख़राब हो जाएगी। तो उसे फोर इंच माइनस करके ही काम करिएगा। देखिए हम इलास्टिक डाल रहे हैं, तो डाल के इलास्टिक उसके बाद दोनों को बराबर में रख के हम स्टिच कर देंगे। तो अभी तो फ़िलहाल इलास्टिक ही डाल रहे हैं, देखिए डल गया हमारा इलास्टिक। अब देखिए दोनों को स्टिच कर देंगे तो वो लॉक हो गया। अब हम जो चुन्नट आई है, चुन्नटे को हम लोग बराबर में डिवाइड कर देंगे। देखिए आप चुन को बराबर में नहीं रखेंगे तो स्टिच नहीं कर सकते, इधर उधर हो जाता है कम बेसी। तो रख दिया। और अब हमको ध्यान देना है दोनों की ओर से टान कर, इलास्टिक को टान कर बीच में स्टिच करेंगे। तब देखिएगा स्टिच करते जा रही हूँ मैं। देखिए बीच में उधर कंप्लीट हुआ है जहाँ पे देखिए सुंदर खूबसूरत से चून चून बैठ गया है। तो इलास्टिक को टान के आप स्टिच नहीं करेंगे तो इलास्टिक परफेक्ट नहीं बैठेगा। Thank you friend watching my channel. Like करिए मेरे चैनल को, सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट करना प्लीज़ ना भूलें। मैं इसी तरह आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँगी।